गर्मा गर्म और फूले हुए पूरी के साथ सबसे बढ़िया जो जाता है वो है स्पाइसी एंड टैंगी aloo ki sabji. तो आज मैं जो aloo ki sabji बनाऊँगी वो मेरे घर का स्पेशल है और आज का जो रेसिपी है वो ब्रेकफास्ट के लिए एकदम परफेक्ट है। तो चलिए बनाते हैं। तो पहले हम लगाएँगे dough. Dough के लिए मैंने एक बोल के अंदर वन एंड हाफ cup आटा डाल दिया, फिर सॉल्ट और वन टीस्पून के करीब चीनी। इन सबको मिलाने के बाद वन टेबल स्पून तेल डालेंगे और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि आटा और तेल एकदम अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। फिर हम इसके अंदर डालेंगे पानी और एक सॉफ्ट सा dough बना लेंगे। Dough बनाने के बाद हम इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे से रेस्ट कर सके और हमारा पूरी जो है वो अच्छे से बन सके। दूसरी तरफ़ अब हम करेंगे सब्ज़ी की तैयारी। तो मैंने यहाँ पे तीन medium size का आलू ले लिया है। इन सबको छीलने के बाद हम इसे छोटे छोटे क्यूब में काट लेंगे। ब्रेकफास्ट के लिए जितना छोटा आलू आप काटोगे उतना ही जल्दी आपका ब्रेकफास्ट रेडी हो जाएगा। सो एक बार कटने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से धो लेंगे। फिर एक कढ़ाई में तेल डालेंगे, जीरा डालेंगे, एक लाल मिर्च और एक तेज पत्ता डाल के हम उसे थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे हमारा कटा हुआ आलू और आलू के ऊपर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्ट डाला है ताकि मेरा जो आलू है उसके अंदर अच्छे से जो सॉल्ट है वो चला जाए। और फिर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी भी डाल दिया है ताकि आलू का जो कलर है वो एकदम बढ़िया तरीके से आए। फिर हम इसे अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे और इसके अंदर अब हम डालेंगे दो Green chillies. मैंने यहाँ पे बिल्कुल भी लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है। आपको अगर पसंद है लाल मिर्च तो आप इसके अंदर डाल सकते हो। फिर हम इसके अंदर डालेंगे एक medium size का कटा हुआ टमाटर और टमाटर को अच्छे से फ्राई करने के बाद थोड़ा सा जब वो कुक हो जाए तब हम इसके अंदर सारे स्पाइसेस डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे सॉल्ट डाला, फिर हल्दी डाला और फिर मैंने यहाँ पे डाला जीरा पाउडर। अब थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो ना जले। अब ये अच्छी तरीके से कुक हो चुका है तो मैं इसके अंदर डालूँगी दो cup पानी। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि आलू एकदम गल ना जाए और हमारा जो ग्रेवी है वो एकदम थोड़ा गाढ़ा ना बन जाए। सो ये अब रेडी हो चुका है तो ऊपर से हम थोड़ा सा धनिया का पत्ता डालेंगे और मैंने इसे थोड़ा सा और गाढ़ा बनाने के लिए थोड़ा जो आलू है उसे हम स्मैश कर देंगे और ये हमारा जो आलू स्पाइसी वाला आलू का सब्ज़ी है एकदम बनके तैयार है। तो चलिए अब पूरी बनाते हैं। तो पूरी का जो dough हमने बना के रखा था उसे हम थोड़ा और मसल लेंगे। फिर हम इससे काटेंगे पूरी की लोई और लोई को थोड़ा गोल गोल राउंड राउंड एकदम बना के लेंगे और हमारा जो पूरी है उसको हम बेल लेंगे। सो, अगर आपको पूरी अच्छी तरीके से बेलना नहीं आता है तो आप इसे ऐसे ही रफली बेल लो और फिर एक ग्लास या कटोरी से उसका शेप बना लो। तो मैंने ऐसे ही बना लिया था गोल सा पूरी। अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो पूरी फ्राई करने की एक टेक्निक है। आप पूरी को तभी फ्राई करें जब तेल एकदम गर्म हो और उसमें से धुआँ निकल रहा हो। तो क्या होगा कि आपका जो पूरी है वो एकदम प्रॉपर जो फूलता है ना वैसा फूलेगा। जैसे कि मेरा पूरी एकदम फूल के रेडी हो चुका है।
अब हम एक एक करके सारे पूरीज को फ्राई कर लेंगे और ये बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं और खा के देखते हैं ये कैसा बना है। पूरी के साथ ये aloo ki sabji मेरा सबसे पसंदीदा है तो ये बहुत ही टेस्टी बना है, इसे घर में ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Bye bye.